Hello friends आज हम बात करेंगे life के एक बहुत important aspect के बारे में और वो बहुत important aspect है relationship और relationship का एक बहुत important aspect है कि कई बार हमारी close relationship में चाहे वो marriage का relationship हो चाहे वो business partnership हो चाहे वो friends के बीच कई बार conflict हो जाता है छोटी या बड़ी बात को लेके और हम लोग को नहीं पता होता है कि किसी भी conflict को कैसे handle करना है कई बार ego clashes हो जाते हैं, कई बार कई reason होते हैं, कई factors होते हैं और हम लोग उस relationship conflict को ना manage कर पाने के वज़े से कई बार बहुत important relationship को lose कर जाते हैं तो आज मैं आपको 7 steps का process share करूँगा अगर आप उसे follow करेंगे, तो आप किसी भी conflict को आप resolve कर सकते हैं बहुत ही आसानी से मैं विवेक राठोर, author and neuropsychology expert चलिए हम लोग आज का वीडियो शुरू करते हैं तो देखे, अगर कभी भी कोई conflict हो गया है तो what is the first step? The first step is, सबसे पहले घबराईये मत pressure में मत आईए डरिये मत first be calm अपने आपको relax करने कोशिश कीज़े तो थोगा मुश्किल होता है, लेकिन possible है एक simple सा mind में एक principle ध्यान रखिए जिसको बोलते हैं Murphy's law what can go wrong, will go wrong अगर कोई चीज खराब हो नहीं है, तो वो हो कि तो अपने आपको सबसे पहले fear zone से बाहर रखिए first be calm, first calm yourself अब हम बात करेंगे step number two की जो की कहता है कि try to find others point of view and personality हमें अपने से जादा किसी भी conflict में हमें ये समझने की ज़रत होती है कि सामने वाले का point of view क्या है और उसकी personality कैसी है ये बाते आपको काफी information दे देगी उस situation को या उस conflict को handle करने में step number three, जो भी आपके valid points है conversation में, communication में उसको straight present करने की या convey करने की कोशिश कीजिए कि आपको क्या लगा आप क्या सोचते हो, आपका क्या perception है आपके बास क्या information आई उसको आप straightly convey कीजिए step number four, हमें एक बात का ध्यान रखना है हमें patience शो करना है कई बार क्या होता है, कि अगर कोई conflict होता है तो हम लोग उसे तभी heal करने कोशिश करते है कई बार थोड़ा सा हमें time देना चाहिए क्योंकि कई बार जो situation होती है वो थोड़ी सी against होती है कई बार हम लोग तुरन चीज़ों को नहीं समझ पाते है थोड़ी time में हम लोग समझ में आ जाती है कि हमारी क्या गलती है या हमारा जो partner है, जिसके साथ conflict हो है उसकी क्या गलती है तो don't try to heal the situation at the same time कई बार आपको patience रखने की ज़रवत पड़ सकती है Then point number 5 आप अपनी गलती भी observe कीजिए कि क्या आपकी कोई गलती है अगर है तो उसको accept कीजिए ये बहुत strong point है और ये बहुत एक strong leadership quality है जिससे आप बहुत से conflict को handle कर लेंगे और इससे आपसे ज़्यादा आपका जो सामने वाला है आपका जो partner है जिसके साथ conflict है उसको ये अंदर डर होगा कि कहीं आपको वो आपको न लूज कर दे The next point is कई बार आपको पता होगा कि जो आपका जो partner है उसकी क्या गलतियां है वो क्या गलती कर रहा है आप उसको जानिये लेकिन कई बार उसको convey मत कीजिए क्योंकि उसको जैसी आप convey करोगे हो सकता है चीजे बिगड जाएं खराब हो जाएं तो आप उसको समझे उसका बाद में सही time पर convey कर सकते हैं कई बार conflict handle करते समय उन पॉइंट को आप hold कर सकते हैं एंड देन नेक्स्ट पॉइंट किसी भी conflict को resolve करने में हमें एक limit तक जुखना है एक limit से यादा हमें नहीं जुखना है क्योंकि देखिए हमारा जो self respect है उसका हमें ध्यान रखना है क्योंकि अगर आप किसी भी conflict को handle करने के लिए आप अपने best efforts दे रहो तो आपके partner या जो भी जिसके साथ भी conflict है friend, partner, business partner, कोई भी हो सकता है वो उनकी भी responsibility है ये केवल आपकी responsibility नहीं है कोई भी relationship एक person के चलाने से नहीं चलता है उसमें दोनों person का role है तो अगर आप honest efforts कर रहो तो एक limit तक तो जुकना ठीक है उसके बाद ठीक नहीं है हलागि इस चीच को आपको बहुत delicately handle करना है क्योंकि कई बार हमसे क्या गलती हो रही हो थी वो हम लोग नहीं समझ पाते है और हम लोग कई बार ego में आ जाते है तो इस बात का ध्यान रखना है और एक last point जो सबसे important है कि हर जगा काम करता है relationship में भी काम करता है Give your best, leave the rest आप अपना best दीजे, बाकी आप छोड़ दीजे अपने आप चीज़े settle down हो जाएंगे तो आपने वीडियो को यहां तक देखा आप कमेंट में शेर कीजिए इस चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बहुत बहुत थैंक्यू